Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री का lecture video लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे एट स्टैंडर्ड के लिए हिस्ट्री सब्जेक्ट का, जो हमने एक न्यू चैप्टर की ऑलरेडी शुरुआत की थी दोस्तों, जिसका नाम है chapter number nine, last phase of struggle for independence. तो आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर थ्री आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो दोस्तों आपको जस्ट याद दिलाना चाहूंगा कि यार इसके पहले हमने दो लेक्चर इस चैप्टर का ऑलरेडी कंप्लीट किया है और उसमें हमने क्या डिस्कस किया है वो आपको याद दिलाना चाहूंगा। तो देखो, चैप्टर का नाम क्या है? Last phase for struggle of independence. देखो, इंडिपेंडेंस के लिए, आजादी के लिए आखिरी मुकाम पे पहुंचने के बाद क्या क्या स्ट्रगल किया, किन किन लोगों ने अपना योगदान दिया, किन किन लोगों ने अपना सैक्रिफाइसेस किया, ये सभी चीज इस चैप्टर के थ्रू हम पढ़ने वाले हैं। तो स्टार्ट में हमने जो किया था वो हमने बहुत सारी ऐसी चीजें डिस्कस की, जैसे कि एक्ट ऑफ नाइनटीन थर्टी फाइव हमने डिस्कस किया था, प्रोविंशियल कैबिनेट डिस्कस किया था, क्रिप्स मिशन डिस्कस किया था, क्विट इंडिया मूवमेंट क्या होता है वो हमने लेक्चर नंबर टू में बताया, उसका क्या क्या रिजोल्यूशन है वो सब चीज हमने एक्सप्लेन किया। साथ ही में जो लोगों का आंदोलन था उसका कैसे शुरुआत हुआ, beginning of the people's movement, ये सभी चीज हमने डिस्कस कर लिया है दोस्तों। तो आप जाके देख सकते हो, लेक्चर नंबर टू तक पूरा अपलोड किया हुआ है। और साथ ही में आप बाकी सब्जेक्ट्स पढ़ना चाहते हो तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन को चेक कर सकते हो, क्योंकि हमने आपके लिए पूरा सिलेबस ऑलरेडी पहले ही कंप्लीट किया हुआ है। साइंस सब्जेक्ट पूरा कंप्लीट है, मैथ सब्जेक्ट पूरा कंप्लीट है, हिस्ट्री, सिविक्स, ज्योग्राफी ये भी ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा कंप्लीट है। जो चैप्टर हमने बना दिए हैं ऑलरेडी आप लोग के लिए, हमने फोल्डर्स भी बना दिए हैं, जा जाके आप जाके देख सकते हो। तो प्लेलिस्ट सेक्शन में जाओगे, chapter wise, standard wise, chapter wise, subject wise पूरा अरेंज है, लेक्चर वाइज, तो जाके अच्छे से देख सकते हो। प्लीज जाके पढ़ो, अच्छे से कंसेप्चुअल नॉलेज क्लियर करो और साथ में अपने दोस्तों को भी शेयर कर देना, सबको इन्फॉर्म करना। ठीक है दोस्तों, शुरुआत करें आज के इस वीडियो की। तो चलिए देखो, प्रीवियस लेक्चर में हमने beginning of the people's movement की शुरुआत की थी। पीपल्स मूवमेंट क्या था? लोगों का आंदोलन शुरू हुआ था, अलग-अलग जगह पे लग, uh, लग, जाके लोग जो है अपना आंदोलन कर रहे थे, कुछ लोग थोड़ा गुस्सा भी दिखा रहे थे, इस प्रकार की चीजें काफी ज्यादा होने लगी। लेकिन यहाँ पे हम एक नया टॉपिक की शुरुआत करने जा रहे हैं जो कि उसी से रिलेटेड है, जो कि था अंडरग्राउंड मूवमेंट। अब ये अंडरग्राउंड मूवमेंट एग्जैक्टली क्या है, नाम से थोड़ा आइडेंटिफिकेशन आपको मिलेगा, क्योंकि हर नाम में कुछ ना कुछ छुपा होता है। अंडरग्राउंड मूवमेंट, तो नाम से थोड़ा सोचो, अंडरग्राउंड का मतलब क्या होता है? जैसे हम लोग बोलते हैं ना, अरे अंडरग्राउंड हो जा, अरे अंडरग्राउंड आदमी है ये, मतलब छुपा हुआ इंसान है, यानी कहीं ना कहीं किसी के नजर में तो नहीं आ रहा है लेकिन छुपा हुआ है, अंडरग्राउंड है। तो ये मूवमेंट यानी आंदोलन जो हो रहा था अंडरग्राउंड, तो ऐसे बहुत सारे क्रांतिकारी, ऐसे बहुत सारे व्यक्ति थे जिन्होंने कहीं ना कहीं छुप के, या फिर आप बोल सकते हैं अपने आप को आगे नहीं दिखा के कुछ आंदोलन किए थे, और वो क्या थे वो हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले अगर बात करें, जैसे ही नाइनटीन फोर्टी टू खत्म हुआ, ठीक है ना, उन्नीस सौ बयालीस की बात अगर हम बात करें, जैसे ही नाइनटीन फोर्टी टू खत्म हुआ, यहाँ पे जो लोग थे, लोग का जो मूवमेंट चल रहा था, जैसे हमने प्रीवियस लेक्चर में भी डिस्कस किया था, जो लोग का मूवमेंट चल गया था बहुत ज्यादा एक तरीके से आगे बढ़ रहा था और एक नया मोड़ उसमें आया था कि जो लीडरशिप थी मूवमेंट की कहीं ना कहीं, तो उसमें बहुत सारे यंग जो एक्टिविस्ट थे, यंग बहुत सारे लीडर्स थे वो उसमें शामिल थे। तो ऐसे बहुत सारे सोशल एक्टिविटीज थे जैसे कि जयप्रकाश नारायण, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हो गए, छोटू भाई पुरनाइक हो गए, ये सब नाम मैं लिखा नहीं रहा हूँ लेकिन आपको ये अपने बुक में मिल जाएगा तो आप देख सकते हो जाके, ठीक है ना। फिर सुचेता कृपलानी जो थी, फिर उसके बाद अशीरू भाई लिमने हो गए, ठीक है ना, यूसुफ मेहर अली हो गए, एन जी गोरे हो गए, यशवंतराव चौहान हो गए, वसंत दादा पाटिल हो गए, मंगलानी बगड़ी हो गई, उषा मेहता, ये सब कुछ लीडर्स थे जो सामने से इस मुहिम को, इस आंदोलन को लीड कर रहे थे, वो लीडिंग कैरेक्टर्स थे, लीडिंग एक्टिविटीज थे। तो ये आप ये इमेजिन कर सकते हो। और ये इन्होंने क्या किया था, बहुत सारे transport and communication, telecommunication service को इंटरप्ट किया हुआ था, क्योंकि यार ये लोग का ये सोचना था कि हम जो है ब्रिटिशर्स को इतनी आसानी से नहीं छोड़ने वाले, उनको हम परेशान करके रख देंगे, वो लोग खुद तंग आ जाएंगे। क्या किया था ये लोग ने, तो जब भी कोई गाड़ी ट्रांसपोर्ट रिलेटेड कोई गाड़ी जाती थी, रेलवे ट्रेन जब जाती थी तो उनको रोकते थे, टेलीकम्युनिकेशन सर्विस के जो टेलीफोन के वायर्स होते थे उनको कट कर दिया जाता था ताकि ये लोग आपस में कम्युनिकेट भी ना कर पाए। तो इस प्रकार की चीजें जो है, रेलवे रूट्स हो गया, टेलीफोन लाइन को कट करना, ब्रिजेस को तोड़ देना, जो ब्रिज होते हैं ना तो ब्रिज को तोड़ देना, इस प्रकार की कई सारी चीजें वो लोग करने लगे। एंड इसका इंपैक्ट पूरे इंडिया में देखा गया, यानी पूरे जितने भी लोग थे पूरे देश में इसका जो चीज था, जो असर था, वो लोग देख पा रहे थे और लोग इसमें खुद सामने से आ रहे थे ये चीज को करने के लिए। तो हेमू कोलानी करके एक व्यक्ति थे, ठीक है ना, इनके इनके बारे में मैं डिस्कस करूंगा यहाँ पे, हेमू कोलनी, ठीक है ना, कोलानी बोलो, कोलनी बोलो, ठीक है, जैसा उनका प्रोनाउंसिएशन रहेगा। तो हेमू कोलनी जो एक सिंध प्रोविंस के व्यक्ति थे, तो नॉर्मली उनका योगदान बहुत ज्यादा एक बड़ा था, लेकिन क्या योगदान था और उन्होंने क्या ऐसा चीज किया था कि जिनके वजह से बहुत ज्यादा तकलीफ उनको हो गई, जो कि था दोस्तों कि उन्होंने ट्राई किया था एक रेलवे रूट को डिस्ट्रॉय करने के लिए, ठीक है। तो एक रेलवे था, ट्रेन, रेलवे, ठीक है, पता ही आपको। तो रेलवे में नॉर्मली बहुत सारे जो ब्रिटिश थे वो बैठ के जा रहे थे, ब्रिटिश की एक टुकड़ी बोलते हैं ना, ट्रुप्स, ब्रिटिश का एक ट्रुप था वो पूरा बैठ के जा रहा था और साथ ही में उनके पास बहुत सारे सामान थे, सप्लाईज थे, वो सब बैठ के जा रहे थे। तो उन्होंने उसको डिस्ट्रॉय करने की कोशिश की एंड वो पकड़े गए। एंड जब पकड़े गए तो ब्रिटिश ने उनको पनिश किया और ब्रिटिश ने उनको सजा सुना दी, that is hang till death. ये तो उनका फेवरेट सजा था, क्या, फांसी दे देना। तो ये हेमू कोलानी को डेथ की सजा दे दी गई थी, यानी फांसी की सजा दे दी गई थी, जिसकी वजह से बहुत बड़ा नुकसान हुआ था हमारे देश को। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं यह आंदोलन चल ही रहा था और रुका नहीं। तो भाई कोतवाल जो थे, ठीक है, उन्होंने एक तरीके से करजत तालुका जो आपको पता है मुंबई में ही आ जाता है, ठीक है, नॉर्थ मुंबई आप जाओगे थोड़ा सा, ठीक है, माफ कीजिएगा साउथ मुंबई, ठीक है ना, मैं उल्टा बोल दिया। तो साउथ मुंबई आप जाओगे तो लगभग आप थोड़ा सा उस साइड जाओगे, करजत तालुका जो है रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट के आसपास आता है, जो लोग बिलोंग करते हैं उनको पता होगा। तो नॉर्मली जो नागपुर में ऐसे बहुत सारे ग्रुप्स थे, जैसे कि जनरल आवारिस, ठीक है ना, जनरल आवारिस लाल सेना, ठीक है ना, लाल सेना करके एक नागपुर में ग्रुप था। तो उन्होंने गवर्नमेंट को हेल्पलेस कर दिया था और उन्होंने बहुत कोशिश किया था कि कैसे हम गवर्नमेंट को एक तरीके से हेल्पलेस बनाने, उन्होंने टेलीफोन के वायर्स कट करने शुरू किए, वायरलेस बना दिया, हर चीज़ में कर दिया। तो मुंबई में जो विट्ठल जावेरी और उषा मेहता ने, उन्होंने कंपेनियन में एक तरीके से सीक्रेट ट्रांसमिशन सेंटर बनाया, उसमें एक आज़ाद रेडियो भी बनाया गया। आज़ाद रेडियो यानी एक ऐसा रेडियो जिसमें अपना वो भाषण दे सकें, बहुत सारे इमोशनल स्पीचेस, बहुत सारे डिवोशनल स्पीचेस, बहुत सारे ऐसे क्रांतिकारी वाली बातें उसमें कह सके, लोगों को मैसेजेस पहुंचाया जा सके। इस प्रकार से ये रेडियो चलाया जा रहा था। इसमें बहुत सारे प्रोग्राम्स को ब्रॉडकास्ट किया जा रहा था, जैसे पैट्रियोटिक स्पीचेस होते हैं ना, जैसे कि हम देशभक्ति वाली बातें करते हैं कि अभी देखो समझ लो पूरा देश है और दो देश टेक्नोलॉजी नहीं है, अभी समझ लो पुराना जमाना वाला सौ साल पुराना जमाना है जिसमें कुछ टेक्नोलॉजी नहीं है, तो रेडियो है। तो अगर मेरे अंदर देशभक्ति की भावना है, मुझे किसी और के अंदर भी देशभक्ति की भावना को जगाना है, तो मैं क्या करूंगा, कुछ तो मैसेज पहुंचाऊंगा। तो हम पैट्रियोटिक सॉन्ग चलाते थे, इस प्रकार के गाना गाते थे ताकि यार मतलब जोश आ जाए सुन के। ऐसे बहुत सारे सॉन्ग्स हैं ना, आज भी आप देखो मूवीज देखते हो, कोई देशभक्ति वाला कोई गाना सुनते हो तो जोश आ जाता है, अपने आप गूज बम्स आ जाते हैं। तो उसी प्रकार सोचो वैसे पैट्रियोटिक सॉन्ग्स को चलाया जाता था ताकि जो इंडियन है उनको सुन के ये सब चीज़ को देशभक्ति की भावना जाग सके। एंड साथ ही में बहुत ज़्यादा इस प्रकार की चीज़ें होने लगी। ट्रांसमिशन सेंटर्स जो है कोलकाता में ऑपरेट किया जाने लगा, दिल्ली में एंड पुणे में कुछ समय तक इस प्रकार की चीज़ें जो है वो होने लगी। उसके बाद आया establishment of the parallel government, यानी कि जो पैरेलल गवर्नमेंट है इसकी एस्टैब्लिशमेंट हुई। तो हमारा ये अगला टॉपिक है establishment of parallel establishment of parallel government, ठीक है। तो इसके बारे में चर्चा करेंगे कि क्या है एस्टैब्लिशमेंट ऑफ पैरेलल गवर्नमेंट। तो पैरेलल गवर्नमेंट मतलब क्या होता है, देखो विदेशी सरकार तो चली रही थी हमारे देश में, विदेशी सरकार कौन, ब्रिटिश की सरकार, ब्रिटिश की सरकार चल रही थी, लेकिन कुछ व्यक्ति और कुछ लोगों ने डिसाइड किया कि हम साथ में उनके साथ पैरेलल गवर्नमेंट चलाएंगे, हमारी भी एक सरकार रहेगी पैरेलल गवर्नमेंट, यानी साथ साथ में। जैसे ये एक लाइन है, अब ये लाइन के साथ ये भी लाइन चल रही है, तो ये क्या हो गया, ये लाइन एक दूसरे को पैरेलल हो गया। मैथ्स में पढ़ा हुआ है, मैथमेटिक्स में पढ़ा हुआ है ना, तो सेम उसी प्रकार एक सरकार ऑलरेडी थी, साथ में एक और सरकार चल रही थी, इसी के लिए उसको बोलते हैं पैरेलल गवर्नमेंट। तो पैरेलल गवर्नमेंट क्या है, तो कुछ जगह पे, कुछ हमारे देश में, कंट्री में बहुत सारे ब्रिटिश के जो ऑफिसर्स थे उनको हटा दिया गया था, उनको बाहर निकाल दिया गया था, एंड लोग जो है अपना गवर्नमेंट, पीपल्स गवर्नमेंट, कौन सा गवर्नमेंट, पीपल का गवर्नमेंट, आम जनते का गवर्नमेंट, पीपल्स गवर्नमेंट चलाने लगे, ठीक है ना, पीपल्स गवर्नमेंट। बहुत सारे ब्रिटिश ऑफिसर्स को वहां से हटा के लोग अपना गवर्नमेंट चलाने लगे, पीपल्स गवर्नमेंट एस्टैब्लिश किया गया और उसको पैरेलल गवर्नमेंट का नाम दिया कि मतलब हम भी अपना सरकार चलाएंगे आपके साथ साथ, पैरेलल गवर्नमेंट चलाएंगे, ठीक है। तो पैरेलल गवर्नमेंट बहुत सारे ऐसे जगह पे एस्टैब्लिश था, जैसे कि डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ मिदनापुर जो बंगाल में आता है, फिर बलिया और आजमगढ़ यूपी में आता है, उस प्रकार के कई सारे जगह में, बिहार में पूर्णिया करके एक जगह है, तो इस प्रकार वो सब जगह पे ये पैरेलल गवर्नमेंट, पीपल गवर्नमेंट जो है वो लोग चलाने लगे उस प्रकार से वहां पे, ठीक है। तो एक टाइम आया सातारा डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र, जो कि आपको पता है महाराष्ट्र में एक सातारा डिस्ट्रिक्ट है, आप में से बहुत सारे लोग आते होंगे वहां से। तो 1942 की बात है ये, 1942 में सातारा डिस्ट्रिक्ट जो है दोस्तों वहां पे एक इंसिडेंट हुआ। क्या हुआ सातारा डिस्ट्रिक्ट की अगर हम बात करें तो उसमें जो क्रांति सिंह नाना पाटिल जो थे, क्रांति सिंह नाना पाटिल जो थे, उन्होंने ब्रिटिश गवर्नमेंट को एक तरीके से बंद करने का सोचा और उन्होंने पैरेलल गवर्नमेंट की एस्टैब्लिशमेंट की थी। और एक कुंडल करके एक जगह था उन्होंने, ठीक है ना, under the leadership of Krantigrani GD alias Bapu, ठीक है ना, तो जीडी एलियस बापू जो थे लाड़ और तूफान सेना उन्होंने एस्टैब्लिश की। क्या एस्टैब्लिशमेंट किया उन्होंने? तूफान सेना, ठीक है, तूफान सेना की एस्टैब्लिशमेंट उन्होंने की। एंड उसमें नॉर्मली क्या किया, उन्होंने लोगों से टैक्स कलेक्ट करना शुरू किया, क्योंकि देखो आप गवर्नमेंट चला रहे हो तो गवर्नमेंट वाली चीजें भी आनी चाहिए ना। जैसे अगर समझ लो मैं एक सरकार चला रहा हूँ, ठीक है ना, मेरा एक सरकार चल रहा है, तो मैं क्या करूंगा, जो गवर्नमेंट काम करती है वही काम करूंगा, लेकिन मैं लोगों की भलाई के लिए काम करूंगा क्योंकि मैं अच्छा आदमी हूं, मैं लोगों के लिए भलाई के लिए काम करूंगा। लेकिन बदले में आपको अभी गवर्नमेंट चलाने के लिए पैसे चाहिए, तो वो पैसे आते कहां से, टैक्स से आते हैं ना, पता है ना आपको ये चीज। गवर्नमेंट सरकार, सरकार जो हम लोग वोट देते हैं तो सरकार बनती है, ठीक है ना। आज के डेट में किसी की गवर्नमेंट है, कोई भी पार्टी जो है उसकी गवर्नमेंट है, तो उनकी सरकार जो चल रही है वो किसके पैसे से चलती है, आदमी लोग के, हम जैसे आप लोग के पैसे से ही चलती है। टैक्स पेयर्स जो हम लोग बहुत ज़्यादा एक, एक अमाउंट में कमाते हैं पैसे साल का, तो उस कुछ परसेंट हमें गवर्नमेंट को देना पड़ता है, वो टैक्स पैसा है, तभी तो गवर्नमेंट चलेगी ना। और गवर्नमेंट जो ब्रिजेस बनाती है, रेलवेज बनाती है, गवर्नमेंट वाली चीज़ें जितनी भी होती है वो कहाँ, पैसा कहाँ से लाती है, अपने जेब से थोड़ी डालती है, हमारे से ही लेती है ना वो। तो वही चीज़ है। तो सेम यहाँ पे भी जो ये पैरेलल गवर्नमेंट जो चल रही थी, पीपल की गवर्नमेंट चल रही थी, उन्होंने टैक्सेस को कलेक्ट करना शुरू कर दिया, मेंटेनेंस करना, लॉ एंड ऑर्डर। लेकिन उनका एक बहुत अच्छा था कि जितने भी क्रिमिनल्स थे उनको पनिश भी करते थे वो, तो क्रिमिनल्स को पनिश करना, साथ ही में बहुत सारे ऐसे अच्छे अच्छे काम जो है वो पैरेलल गवर्नमेंट के द्वारा किया जाने लगा और लोगों ने इसको पसंद भी करना शुरू कर दिया, लोगों ने एक्सेप्ट कर दिया। जो लोग जो है पीपल का कोर्ट भी बनाया गया। आप देखो पीपल की गवर्नमेंट है तो लोग की सरकार भी रहेगी और इसके साथ में पीपल का कोर्ट भी रहेगा कि अगर कुछ चीज गलत होता है तो वो कोर्ट में उसका फैसला हो जाएगा और कोर्ट जो भी फैसला सुनाएगा, यानी जो भी वर्डिक्ट देगा, वर्डिक्ट मतलब जो भी अपना स्टेटमेंट देगा, जो भी अपना फैसला सुनाएगा, वो बाकी लोग को मानना पड़ेगा। तो लेकिन लोगों ने सामने से ही एक्सेप्ट करना शुरू किया कि हम यार ये सब चीज मानने वाले हैं, बहुत अच्छा लग रहा है हमको, पैरेलल गवर्नमेंट चल रही है, ठीक है ना। तो जो पैरेलल गवर्नमेंट ने अपॉइंट किया था कोर्ट को, उसके हिसाब से उनका फैसला भी लोग मानते थे और बहुत सारे अपोजिशन जो है वो एक तरीके से आप बोल सकते हो जो मनी उधार लेने वाले जो लोग होते हैं, मनी लेंडर जिसको बोलते हैं, उधार लेने वाले लोग, फिर शराब पीने के ऊपर रोक, इस प्रकार के कई सारे कड़क नियम अप्लाई करने लगा ये पैरेलल गवर्नमेंट की, यार उधार लेना बंद करो, उधार देना बंद करो, लिक्वर्स जो होते हैं यानी कि जो अल्कोहल्स होते हैं, दारू वगैरह होते हैं, इसको बंद करो, ठीक है ना। और कैसे किस प्रकार लिटरेसी को आगे बढ़ाया जाए, यानी कि पढ़ाई लिखाई को किस प्रकार ज़्यादा महत्व दिया जाए, क्योंकि यार पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया, तो पढ़ाई के ऊपर ज़्यादा फोकस किया जाने लगा। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें, अच्छी अच्छी चीज़ें, कंस्ट्रक्टिव वर्क्स काम जो है वो सब शुरू किया जाने लगा और लोग जो है ये पैरेलल गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा पसंद भी करने लगे। और एक तरीके से ये जो पैरेलल गवर्नमेंट जो चल रही थी, जिस तरीके से चल रही थी, वो एक इंस्पिरेशन के रूप में सामने आया, यानी कि लोग इतना पसंद करने लगे कि लोग इससे इंस्पायर होने लगे, इंस्पिरेशन लोगों के अंदर आ चुका था इस पैरेलल गवर्नमेंट के लिए। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये टॉपिक भी आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। एक और टॉपिक है दोस्तों जो आज हम इस लेक्चर के अंदर डिस्कस करेंगे, जिसका नाम है दोस्तों importance of the quit India movement. आपको पता होगा दोस्तों कि हमने इसके पहले के लेक्चर में क्विट इंडिया मूवमेंट पढ़ा था कि कितना ज्यादा जरूरी है वो, तो उसका क्या ज्यादा इंपॉर्टेंस क्या है, तो वो हम लोग इस लेक्चर के थ्रू डिस्कस कर लेंगे, जो कि आखिरी टॉपिक है इस पर्टिकुलर लेक्चर का, ठीक है, वो डिस्कस करेंगे। तो importance of quit India movement, Bharat छोड़ो जो आंदोलन चल रहा था, जो मैंने कल के दिन एक्सप्लेन किया था लेक्चर नंबर टू में, ठीक है, तो वो एग्जैक्टली क्या था वो हमने डिस्कस किया था, लेकिन उसका क्या इंपॉर्टेंस था क्विट इंडिया मूवमेंट का, भारत छोड़ो आंदोलन का सबसे ज्यादा क्या इंपॉर्टेंस था, ये भी हम साथ में डिस्कस करेंगे। तो 1942 में ये मूवमेंट की शुरुआत की गई थी, जैसा मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया था 1942 में। तो ये क्विट इंडिया मूवमेंट में बहुत सारे जो लोग थे वो सामने से आ रहे थे।
पार्टिसिपेट कर रहे थे और ये पूरे देश में फैल रहा था, नेशन वाइड एजिटेशन हो रहा था। एंड इस चीज को फुलफिल करने के लिए बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स बनाए जा रहे थे, ठीक है ना, कि यार लाखों इंडियन सामने आ रहे थे, लाखों भारतीय सामने आ रहे थे और यार हमें इंडिपेंडेंस चाहिए, आज़ादी चाहिए और हम अनलिमिटेड सेक्रीफाइस किए हैं, हमने बहुत सारे सेक्रीफाइस किए और हम सेक्रीफाइसेस देने के लिए तैयार हैं। इस प्रकार की चीज़ें भी हो रही थी और बहुत सारे लोगों ने अपनी जान तक की कुर्बानी दी है इस इंडिपेंडेंस को पाने के लिए। आपको पता है ना, हमारी आज़ादी जो हमें इस वक्त मिली है, जो हम बिंदास कुछ भी बोल पा रहे हैं, कहीं पे भी घूम पा रहे हैं, जो हमें आज़ादी जो मिली है वो कहीं ना कहीं इतने सारे शूरवीरों ने अपने जान की कुर्बानी दे के हमें दिलाई है दोस्तों। तो इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है हमारे लाइफ में और इसीलिए शायद ये हिस्ट्री हम पढ़ते हैं तो हमें अच्छा लगता है। देखो बहुत सारे लोग हिस्ट्री पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं, लेकिन वो कैसे पढ़ाते हैं I don't know. लेकिन यार जो मेरा अक्सर मोटिव, मोटिव रहता है, जो आप लोगों में जैसा पढ़ाता हूँ, मेरा मोटिव ही रहता है कि आपको मैं ईच एंड एवरीथिंग बताऊँ कि यार देखो हिस्ट्री जो है एक बहुत ही अच्छा माना जाना सब्जेक्ट है, जिसको बोरिंग तौर पे अगर कोई लेगा तो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, वो कभी नहीं पढ़ पाएगा या फिर उसको मज़ा नहीं आएगा। लेकिन हम पूरी कोशिश करते हैं कि पूरा का पूरा कंसेप्ट आपको पढ़ाएं कि क्या-क्या चीज़ें हुई थी वाकई में, उससे पढ़ के आपको मज़ा आना चाहिए। मैं खुद जब पढ़ाता हूँ हिस्ट्री आप लोग को या फिर कोई भी सब्जेक्ट में पढ़ाता हूँ तो मैं इंटरेस्ट के साथ फील होकर पढ़ाता हूँ, पूरा एनर्जेटिक रहता हूँ, पूरी अपनी एनर्जी खत्म कर देता हूँ आप लोग को पढ़ाने में, सो that यार आपको जो पढ़ के जो चीज़ें मिली वो आपको मज़ा आ जाए। तो इसीलिए मैं आप लोग से बस एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि आपको अगर अच्छा लगता होगा हमारा तो प्लीज़ आप लोग इसको आगे भी शेयर करो, लोगों तक पहुंचाइए, क्योंकि बहुत ऐसे कम लोग हैं हमारे महाराष्ट्र में जिसको JR Tutorials के बारे में पता है। तो प्लीज़ वहाँ तक पहुंचाइए। जो हमारा सबसे बड़ा सपना है दोस्तों, मेरा आपके राहुल सर का एक सब, सबसे बड़ा सपना है 1 मिलियन होने का सब्सक्राइबर्स के पॉइंट ऑफ व्यू, तो प्लीज़ इसको अचीव करवा दिए। मैं चाहता हूं दोस्तों छोटे से छोटा बच्चा, बड़े से बड़ा बच्चा हमारे वीडियोस देखे, तो 1 मिलियन जरूर से अचीव करवाना इस चैनल के अंदर, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ेंगे तो हम वही बात करते हैं कि बहुत सारे लोगों ने अपनी लाइफ की कुर्बानी दी है और नंबर ऑफ पीपल अगर हम काउंट करेंगे तो ये कभी खत्म नहीं होगा, यानी इतने सारे लोग की कुर्बानी है ऑलरेडी। कुछ लोगों को जेल में डाल दिया गया, कुछ लोगों की मृत्यु हो गई, कुछ लोगों को सजा दे दिया गया, ठीक है ना, इस प्रकार की चीजें भी हुई। तो ये सब चीजें हो गया। तो बहुत सारे लोग पार्टिसिपेट भी किए थे इस चीज़ में। तो पैट्रियोटिक सॉन्ग्स जो है कंपोज किए जाने लगे, यानी कि जो देशभक्ति वाला सॉन्ग जो होता है वो कंपोज किया जाने लगा। तो बहुत सारे व्यक्ति थे जैसे कि साने गुरुजी, ठीक है ना, राष्ट्र संत तुकड़ोजी महाराज, इन प्र, इस प्रकार के जो व्यक्ति थे इन्होंने बहुत सारे सॉन्ग्स को कंपोज किया और जिसके वजह से ये सॉन्ग्स जब हम सुनते हैं तो लोगों का एंथुसियाज्म बढ़ जाता है। आपको पता है ना एंथुसियाज्म, एंथुसियाज्म का मतलब होता है जज्बा, जज्बा, हम लोग बोलते हैं ना जोश। जैसे हम लोग कुछ इंस्पिरेशन वाली चीज़ सुनते हैं, यार मेरे अंदर जोश आ गया, मैं भी वो चीज़ करूंगा। हम कुछ किसी आर्मी और नेवी के बारे में सुनते हैं, यार कितना मजा आता है सुन के कि यार कितना बेहतरीन और कितने ब्रेव लोग हैं, इन्होंने ये कारनामा किया है तो हमारे अंदर भी जोश आता है, यार मैं भी ज्वाइन करूंगा इंडियन आर्मी, मैं भी ज्वाइन करूंगा इंडियन नेवी। इस प्रकार के जोश आने चाहिए। तो उस प्रकार की चीज़ें वहाँ पर जब पैट्रियोटिक सॉन्ग्स निकाला जाता था, लोगों के बारे में बताया जाता था कि कितने सारे लोगों ने अपनी जान की कुर्बानी दी है, सेक्रीफाइसेस किए हैं, ठीक है ना, फांसी पे चढ़ गए हैं, सूली पे चढ़ गए हैं, तब जाके हमें आज़ादी मिली है या फिर आज़ादी हमें मिल सकती है। तो इस प्रकार का एंथुसियाज्म जो है लोगों के अंदर डाला जाता था, भरा जाता था, ताकि ये जो नेशन वाइड ये जो आंदोलन है क्विट इंडिया मूवमेंट का ये बहुत ही बेहतरीन तरीके से हो सके। और इसीलिए इस चीज को कहा जाता था अगस्त क्रांति, क्योंकि ये अगस्त जो है बहुत ज्यादा माना जाता है, ठीक है। तो अगस्त क्रांति एक तरीके से आप बोल सकते हो नेशन मूवमेंट ये क्रिएट होने लगा। तो यही था दोस्तों हमारा आज का टॉपिक, और उम्मीद करता हूं कि हर चीज़ मैंने आज आपको क्लियर कर दिया है, चाहे वो हमने बात की अंडरग्राउंड मूवमेंट की, चाहे हमने पैरेलल गवर्नमेंट के एस्टैब्लिशमेंट की बात की, चाहे हमने इंपॉर्टेंस क्या है क्विट इंडिया मूवमेंट का, ये भी हमने बहुत अच्छी तरीके से क्लियर करने की कोशिश की है, ठीक है। तो आज का वीडियो इसी के साथ समाप्त करते हैं, लेकिन ये चैप्टर अभी कंप्लीट नहीं हुआ है और भी बहुत सारी चीज़ें बाकी है दोस्तों, जो कि हम लोग पढ़ेंगे लेक्चर नंबर फोर में। और अगले लेक्चर में, यानी कि अगला लेक्चर जो लेक्चर नंबर फोर फटाफट से मैं आपके लिए लेकर आ जाऊंगा, उसमें जो बचे कुछ टॉपिक्स है वो हम लोग कंप्लीट कर देंगे और ये पूरे चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा हमारा, ठीक है। तो आप लोग बस बने रहना हमारे साथ और प्यार दिखाते रहना, ठीक है। तो आज का वीडियो इसी के साथ समाप्त होता है। आप लोग को बस अपना कमेंट करके बताना है कि आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा है, अपनी राय और सजेशन जरूर से देना है। वीडियो अगर पसंद आए दोस्तों, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना, ठीक है दोस्तों। लाइक जितना करोगे उतना अच्छा लगेगा और जितना लोगों को शेयर करोगे उतना हमें अच्छा लगेगा। तो अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को फटाफट से शेयर कर दो दोस्तों। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। साथ में दोस्तों एक बेल आइकन होता है, उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.